The time from 12 o'clock midnight till 12 o'clock noon is called a.m., anti-meridian. The time from 12 o'clock noon till midnight is called p.m., post-meridian. Means, दुपैर के 12 बज़े से लेकि रात के 12 बज़े तक का time जो होता है, उसके लिए हम क्या बोलते है? पी-एम, means, post-meridian. Post-meridian की short form क्यों होती है, पी-एम. ऐसे ही, रात के 12 बज़े से लेकि दुपैर के 12 बज़े, मतलब सुबह के 12 बज़े हैं, उस तक वह वाले time के लिए हम क्या use करते है, ए-एम, means, anti-meridian. अब हम इसके आगे की कुछ questions करते हैं. Question है, rewrite the following times using ए-एम और पी-एम. यहाँ पर हमें fill करने के लिए दे रखा है, और इसमें हमें ए-एम और पी-एम का use करके, यह fill दा blanks को fill करना है. 6.15 in the evening. Evening के 6.50 कितने क्या होगा? मैंने पहले ही बताया था भी आपको, कि ए-एम में क्या होता है? Evening में क्या हो जाएगा? पी-एम. Half past 12 at night. रात के तीम बजे रात में क्या होता है? ए-एम. Quarter to three past noon. तीन बज़ के 15 मिट क्या होगा? पी-एम. Quarter past eight in the morning. आट बज़ के 15 मिट पे क्या होगा? मॉर्निग में? ए-एम. Half past three at night. रात के तीम बज़े. साड़े तीम बज़े. ए-एम. Five minute to ten. एक नाइट. दस बच के पांच मिट पे. ए-एम. मैच करने हैं हम यहापे. इसने हाइड हर लंच. इसने हापना लंच कब लेगी? आफटर्नून में लेगी. लंच कब लेते हैं आफटर्नून में. तो किस से मैच करेंगे? दो बच के पंदा मेर्ट से पी-एम में. विनी गोज फॉर मॉर्णिंग वॉक. विनी मॉर्णिंग वॉक कब जाएगे? सुबह में. सुबह कब है? ए-एम वाला देखो. यह. छे बजे. मानव गोज टू स्कूल. मानव इस्कूल कब जाएगा? सुबह जाएगा? कितने बजे? साले साथ बजी. मिस्टर गुपता एंड इस फ्रेंड गो फॉर डिनर. डिनर के लिए कब जाएगे लोग? रात में जाते हैं डिनर के लिए. तो पी-एम वाला देखो. तब? नाइन पी-एम. रेनु हैज इवनिंग टी. रेनु इवनिंग टी कब लेगी? इवनिंग टी कब लेते हैं? शाम को. शाम के लिए क्या यूज करते हैं? पी-एम. पाइफ पी-एम. पाइफ पी-एम.